हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ot education में। और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे virtual ground के कंसेप्ट को। लास्ट क्लास में हमने अपना Op Amp स्टार्ट कर दिया, मॉड्यूल टू का फर्स्ट लेक्चर था लास्ट क्लास, ये सेकंड लेक्चर है। और इस लेक्चर में हम Op Amp ऑपरेशन एम्पलीफायर के जो कंसेप्ट है उसको थोड़ा सा आगे लेके जाएंगे। और आज के लेक्चर में मैं आपको virtual ground कंसेप्ट के बारे में बताऊंगा, ये virtual ground कैसे आ, हम यूज़ करते हैं ऑपरेशनल एम्पलीफायर वाले टॉपिक में, और virtual ground क्या है। Virtual ground पे काफ़ी सारे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं और एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट भी है, तो हम डिस्कस करेंगे इस बारे में आज के पूरे लेक्चर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर जो है virtual ground पे, और देखते हैं कि क्या है virtual ground concept Op Amp को लेकर। तो बेसिकली virtual ground क्या बोलता है, मैंने आपको Op Amp का सिंबल बताया था। ऐसे हम एक Op Amp बनाते हैं, यहाँ से उसका आउटपुट लेते हैं। ये इन्वर्टिंग टर्मिनल होता है जहाँ पर नेगेटिव होता है, और ये नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल जहाँ पर पॉजिटिव होता है। ये दो चीज़ मैंने आपको बताई थी, प्लस वी सी सी और माइनस वी सी सी, जो डिसाइड करती हैं Op Amp का आउटपुट की लिमिट। ये मैंने आपको बता रखा है लास्ट क्लास में, ये सारा समझाया था मैंने आपको, ठीक है। अब अगर हम देखें, अगर कोई भी Op Amp एक आइडियल Op Amp हो, तो ये भी मैंने आपको बताया था कि एक आइडियल Op Amp में जो उसका ओपन लूप गेन होता है वो इनफाइनाइट होता है। दैट मीन्स जो इस Op Amp का ओपन लूप गेन है ए ओ एल, ये एक आइडियल Op Amp है, वो हमारा एक इनफाइनाइट वैल्यू होगी, ठीक है। आइडियल Op Amp की ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होता है, ठीक है। यहाँ पर ये इन्वर्टिंग टर्मिनल और ये नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल। इसके अलावा मैंने आपको Op Amp का इनपुट बताया था जिसको हम वी डी बोलते हैं, और डिनोट कैसे करते हैं, V D will be equals to, V D is equals to V non inverting minus V inverting. ये मैंने आपको बताया था कि वी डी क्या है, Op Amp का इनपुट। Op Amp को, Op Amp के अंदर जो इनपुट जा रहा है वो कैसे डिसाइड करते हैं हम कि वो इनपुट की वैल्यू क्या है, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल के वोल्टेज से इन्वर्टिंग टर्मिनल के वोल्टेज को माइनस कर देते हैं, जो हमारे पास रिजल्ट आएगा वो Op Amp का इनपुट होता है जिसको हम वी डी से डिनोट करते हैं। तो बेसिकली वी डी वही वैल्यू है जो Op Amp को एज ए इनपुट मिल रही है, ठीक है। इसके अलावा ओपन लूप गेन का मैंने फॉर्मूला भी आपको बताया था, Op Amp के ओपन लूप गेन का फॉर्मूला बताया था, ए ओ एल का फॉर्मूला क्या होता है, V output upon V input, ये मैंने आपको बताया था। हमें पता है कि open loop gain ideal Op Amp का इनफाइनाइट है, तो open loop gain ideal Op Amp का मैं इनफाइनाइट लिख देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर एक कंडीशन आती है, वी आउटपुट और वी डी का डिवीज़न इनफाइनाइट के बराबर है और ये तभी हो सकता है जब या तो मेरा वी आउटपुट इनफाइनाइट हो या फिर वी डी ज़ीरो हो। ये दो कंडीशन आती है मेरे पास, अगर मेरे को इनका डिवीज़न इनफाइनाइट के इक्वल लाना है तो। आउटपुट इक्वल्स टू इनफाइनाइट यानी आउटपुट हमारा इनफाइनाइट ऐसा हो, क्या ये पॉसिबल है? आउटपुट इनफाइनाइट हो सकता है किसी भी Op Amp का? मैंने आपको क्लियर किया था लास्ट क्लास में जब मैंने बेसिक्स बताए थे कि किसी भी आउटपुट किसी भी Op Amp का आउटपुट डिसाइड करने के लिए उसकी जो लिमिट होती है वो ये होती है वी सी सी प्लस और माइनस वी सी सी। यही डिसाइड करते हैं कि Op Amp का आउटपुट क्या होगा। और ये कोई भी इनफाइनाइट नहीं होती, ये एक लिमिटेड एक लिमिट होती है इनकी, कोई भी वैल्यूज हो सकती है, इनकी कोई लिमिट होती है। Op Amp का आउटपुट कभी भी इनफाइनाइट नहीं हो सकता, Op Amp का आउटपुट कभी भी इनफाइनाइट नहीं हो सकता, क्योंकि Op Amp का आउटपुट इनफाइनाइट होगा ही नहीं, क्योंकि Op Amp की एक माइनस सैचुरेशन वैल्यू है हमारे पास, एक प्लस सैचुरेशन वैल्यू है। Op Amp एक टाइम के बाद सैचुरेट हो जाएगा और उससे ज़्यादा आउटपुट वो नहीं दे सकता। और जो लिमिट होती है Op Amp की वो कौन डिसाइड करता है? प्लस वीसीसी और माइनस वीसीसी। ये मैंने लास्ट क्लास में आपको बताया था। इसका मतलब जो मेरा ये वाला अजम्पशन है कि मैं आउटपुट को इनफाइनाइट ले लूँ, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। पॉसिबल क्यों नहीं है? क्योंकि Op Amp का आउटपुट कभी भी इनफाइनाइट नहीं होता, उसकी एक लिमिट होती है, उसके बीच ही वो आउटपुट देता है। दूसरा ऑप्शन मेरे पास क्या है कि वीडी को अगर मैं जीरो कर दूँ तब भी इनका, इन दोनों का डिवीजन इनफाइनाइट के इक्वल हो जाएगा। वीडी मैं जीरो कर सकता हूँ, इसमें मेरे पास कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें कोई लिमिटेशन नहीं है। वीडी मैं जीरो कर सकता हूँ। वीडी मैंने ज़ीरो कर दिया, अगर मुझे ओपन लूप गेन इनफाइनाइट लाना है तो मेरे को वीडी को ज़ीरो करना पड़ेगा, क्योंकि वी आउट को मैं ज़ीरो नहीं कर सकता। तो मैंने वीडी को ज़ीरो कर दिया। अगर मैं इसको इन वी नॉन इन्वर्टिंग को इधर लेके जाऊँ तो मेरे पास एक एक्सप्रेशन आएगा V non inverting equals to V inverting, और यही मेरे पास virtual ground का कंसेप्ट है। बेसिकली ये जो एक्सप्रेशन है ये मुझे क्या बोल रहा है, ये मेरा एक Op Amp है, this is non inverting, this is inverting. जो voltage नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पर है वही voltage इन्वर्टिंग टर्मिनल पर है। ये नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है, इन्वर्टिंग टर्मिनल है, और ये नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है। जो voltage इन्वर्टिंग टर्मिनल पर है वही voltage नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है। तो मैं इनको शॉर्ट कर दूं, शॉर्ट करने से पता लग जाएगा ना। शॉर्ट करने का मतलब क्या होता है, दो पॉइंट एक ही पोटेंशियल पर होते हैं। तो सेम ये पॉइंट मुझे ये बोल रहा है, इसी को हम virtual ground बोलते हैं। ठीक है, आगे थोड़ा सा और एलैबोरेट करता हूँ आपको मैं। देखो ये तो आपको पता लग गया virtual ground में क्या होगा। virtual ground में क्या होगा, जो भी वैल्यू इन्वर्टिंग टर्मिनल के पास होगी वही वैल्यू नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल के पास होगी। ये वैलिड है तब जब हमारे पास आइडियल Op Amp हो, क्योंकि आइडियल Op Amp में जो ओपन लूप गेन होगा वो इन्फाइनाइट होगा। इन्फाइनाइट बनाने के लिए मुझे वीडी को जीरो करना पड़ेगा। जैसे ही मेरा वीडी जीरो होगा, वी नॉन इन्वर्टिंग इन्वर्टिंग के बराबर हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर मैंने एक फीडबैक रेजिस्टेंस लगाया है जिसकी वैल्यू है आर टू। यहाँ पर मैं इसको एक इनपुट दे रहा हूँ इन्वर्टिंग, एक इनपुट दे रहा हूँ वी आई, और ये मेरा वी नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है और ये मेरा वी इन्वर्टिंग टर्मिनल है। यहाँ से मैंने इसको इनपुट दिया। नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल को अगर मैं ग्राउंड कर दूँ, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल को अगर मैं ग्राउंड कर दूँ, open loop gain op amp का इन्फाइनाइट है। जब ओपन लूप गेन इन्फाइनाइट होगा Op Amp का, मेरे पास कंडीशन क्या होगी? ओपन लूप गेन इन्फाइनाइट का मतलब V output upon V D equals to infinite. ये कब वैलिड होगा? जब वी डी जीरो होगा, वो मैंने बता रहा है। V D equal to zero का मतलब V non inverting equals to inverting हो जाएगा। ये मैंने अभी इससे पीछे वाली स्लाइड में बताया था। वी नॉन इन्वर्टिंग क्या है? जीरो वोल्ट। क्यों? वी नॉन इन्वर्टिंग ग्राउंड है, तो वी इन्वर्टिंग क्या हो जाएगा? As simple as that. V inverting भी जीरो हो गया। ये वाला टर्मिनल तो ग्राउंड है ही, ये वाला टर्मिनल ग्राउंड नहीं है, बट वर्चुअली ये ग्राउंड हो गया। क्यों? क्योंकि इस टर्मिनल की पोटेंशियल भी जीरो वोल्ट हो गई और इस टर्मिनल की पोटेंशियल तो जीरो वोल्ट है ही। इसी कंसेप्ट को ये जो है, ये वर्चुअली ग्राउंड, इसी कंसेप्ट को हम बोलते हैं virtual ground. ये वाला जो मेरा इस वाले टर्मिनल पे जो पोटेंशियल है वो है ज़ीरो वोल्ट। ज़ीरो वोल्ट इस पर है और being a virtual ground concept, ये जो uh, इसमें virtual ground का कंसेप्ट लग रहा है तो इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage भी मेरी ज़ीरो हो जाएगी, इन्वर्टिंग टर्मिनल की पोटेंशियल भी मेरे पास ज़ीरो हो जाएगा। और अगर इन्वर्टिंग टर्मिनल का पोटेंशियल भी ज़ीरो हो गया तो इनडायरेक्टली हम इसे क्या बोल सकते हैं कि इन्वर्टिंग टर्मिनल भी हमारा ग्राउंड है। तो डायरेक्टली तो नहीं दिख रहा है ये ग्राउंड है, बट वर्चुअली दिख रहा है ये ग्राउंड है। वर्चुअली, वर्चुअल का मतलब जो चीज़ दिख नहीं रही है हम एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। तो हम इसको एज्यूम कर रहे हैं ग्राउंड है, क्यों? क्योंकि इस पर जीरो पोटेंशियल है। भाई इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर ये पॉइंट है, यहाँ पर जीरो पोटेंशियल है, यहाँ पर कुछ भी हो मुझे मतलब नहीं है, यहाँ पर कोई भी मैं इनपुट दे रहा हूँ, बट इस पॉइंट पर आकर पोटेंशियल जो, अगर मैं इस पर नोडल लगाऊंगा इस पर पोटेंशियल निकालूंगा वो जीरो आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है उस पर, उस पर जीरो voltage है। और ये कब हुआ है? जब मेरे पास ओपन लूप गेन इनफाइनाइट हुआ है। एग्जाम्पल देख लेते हैं एक दो इस बारे में। ये जैसे एक एग्जाम्पल तो मैंने यही बता दिया, दूसरा मैं यहाँ पर एक बार आपको बता देता हूँ, ईजीली आपको समझ आ जाएगा। ये देखो, ये एक Op Amp है, ये मैंने एक फीडबैक दिया है, feedback resistance R two, this is R one plus V C C minus V C C V output. इस टर्मिनल पर मैं क्या दूंगा, वी इन्वर्टिंग वी इनपुट, ये वी इन्वर्टिंग। इस टर्मिनल पे अगर मैं, ये नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है मेरा, वी नॉन इन्वर्टिंग, इस टर्मिनल पे मैं एक voltage देता हूँ इसको वी, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल जो है मेरा, इस पे मैंने वी voltage दिया। यहाँ पर मेरा जो ओपन लूप गेन है वो इनफाइनाइट है, ठीक है। यहाँ पर मैंने voltage V दिया है, ओपन लूप गेन मेरा इनफाइनाइट है। जहाँ पर भी मेरे को दिखे कि ओपन लूप गेन मेरा इनफाइनाइट है तो ऑटोमेटिकली ये समझ आना चाहिए ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होने का मतलब क्या है, V D zero. V D zero मतलब V non inverting minus V inverting equal to zero, V non inverting minus V equal to V inverting equal to zero का मतलब V non inverting is equal to V inverting. That means non inverting terminal की voltage वी इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage के बराबर होगी। नॉन इन्वर्टिंग, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage क्या है, वी नॉन इन्वर्टिंग की voltage क्या है, वी। इसका मतलब वी इन्वर्टिंग की voltage क्या हो गई, इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage क्या हो गई, वी। इसका मतलब क्या हुआ कि ये पॉइंट और ये पॉइंट वर्चुअली शॉर्ट है। ये पॉइंट और ये पॉइंट वर्चुअली शॉर्ट है। virtual ground और वर्चुअल शॉर्ट सेम कंसेप्ट है। अगर ये पॉइंट मेरा ग्राउंड होता तो ये पॉइंट भी ग्राउंड होता, इसको हम virtual ground बोलते हैं। अगर ये पॉइंट मेरा ग्राउंड नहीं है, कोई भी voltage है, तो सेम voltage इस पॉइंट, इस वाले पॉइंट पर होगी, इसका मतलब ये दोनों वर्चुअली शॉर्ट है। तो वर्चुअल शॉर्ट और virtual ground दोनों सेम ही कंसेप्ट है, अलग थोड़ा सा डिफरेंस है कि अगर एक टर्मिनल ग्राउंड है तो दूसरा भी ग्राउंड हो जाएगा, और एक टर्मिनल, टर्मिनल के पास कोई voltage है तो दूसरे टर्मिनल के पास भी सेम voltage आ जाएगी। अगर सेकंड वाला केस होता है तो वर्चुअल शॉर्ट होता है, और फर्स्ट वाला केस दैट मीन्स ये वाला जो केस है जिसमें मैंने ग्राउंड करा तो इसमें वर्चुअली ग्राउंड बोलते हैं। तो दोनों कंसेप्ट सेम है, दोनों का मतलब सेम है। दोनों का मतलब सेम क्या है? ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होने की वजह से वी डी जीरो होता है, वी डी जीरो होने की वजह से V non inverting minus V, V non inverting minus V inverting zero होता है, V non inverting minus V inverting zero होने की वजह से V non inverting equal to V inverting हो जाएगा। ठीक है, तो ये कंसेप्ट था, बता दिया। virtual ground का कंसेप्ट इतना है। तो virtual ground आपको समझ आ गया, ठीक है। अब कोई भी जो कंसेप्ट होता है ना, वो कंसेप्ट तो है, बट उस कंसेप्ट के साथ साथ उसकी कुछ लिमिटेशंस भी होती हैं। तो ऐसा नहीं है अगर आपको virtual ground आ गया तो हर, हर सर्किट में आप virtual ground लगाओगे। Op Amp का हर सर्किट दिख गया, आपको नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage पता लग गई, और आप नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage पता लगाने के लिए सेम virtual ground लगा दिया कि भाई इसमें जो नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage है वही इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage हो जाएगी, तो ठीक है। नहीं, हर कंसेप्ट का एक दायरा होता है, एक, उसका एक पर्टिकुलर एरिया होगा, पर्टिकुलर रेडियस होगी जहां पर वो काम करेगा। Same as it is virtual ground के कंसेप्ट में भी है कि virtual ground कंसेप्ट की कुछ लिमिटेशंस हैं जहां पर ये एप्लीकेबल होता है। तो virtual ground हमने पढ़ लिया, बहुत अच्छी बात है, बट इसकी लिमिटेशन पढ़नी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हर क्वेश्चन में virtual ground वैलिड होता तो इसकी लिमिटेशन होती ही नहीं, बट इसकी लिमिटेशन है क्योंकि हर कंसेप्ट में वैलिड नहीं है। तो virtual ground की कुछ कंडीशंस हैं, कुछ वैलिडेशंस हैं, कहाँ कहाँ पर virtual ground वैलिड होगा उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, साथ साथ आप नोट करते जाना। तो पहली कंडीशन क्या है virtual ground की, वो ये कि, अ, virtual ground is valid only for ideal op amp where AOL equals to infinite. जिस भी op amp में ओपन लूप गेन की वैल्यू इनफाइनाइट होगी, virtual ground कंसेप्ट सिर्फ वहीं पर वैलिड होगा। क्यों? अगर open loop ground, open loop concept की वैल्यू, ओपन लूप गेन की वैल्यू इनफाइनाइट होगी, इसका मतलब वी डी मेरा ज़ीरो होगा, वी डी ज़ीरो होगा, इसका मतलब V non inverting equals to V inverting होगा। तो यही तो virtual ground है। लेकिन ये वैलिड कब हो सकता है? जब हमारे पास ओपन लूप गेन की वैल्यू इन्फाइनाइट होगी। ओपन लूप गेन की वैल्यू इन्फाइनाइट कब होती है? ओपन लूप गेन की वैल्यू इन्फाइनाइट सिर्फ आइडियल कंडीशन में होती है कि जब मेरा Op Amp आइडियल होगा तभी ओपन लूप गेन की वैल्यू इन्फाइनाइट होगी। देखिए दूसरा, दूसरा टॉप पॉइंट देखो, दूसरा पॉइंट क्या है, अ, इसका virtual ground का? Virtual ground concept is valid only for virtual ground concept is valid valid for valid only for negative feedback. थोड़ा ऊपर लिखता हूँ इसे वरना सारे आ नहीं पाएंगे। Virtual ground concept is only valid for negative feedback system. अब आपको नेगेटिव फीडबैक सिस्टम और पॉजिटिव फीडबैक सिस्टम का एक एग्जांपल देता हूँ, सो सो दैट आप पता लगा पाओ कि नेगेटिव फीडबैक सिस्टम क्या है और पॉजिटिव फीडबैक सिस्टम क्या है। ये एक Op Amp है, ये नेगेटिव, ये positive. V output, V1, V2, this is R1, this is R2. इस केस में जो मेरा फीडबैक रेजिस्टेंस है वो इन्वर्टिंग टर्मिनल से कनेक्टेड है। ये देखो, ये इन्वर्टिंग टर्मिनल है, ये फीडबैक रेजिस्टेंस का है। इसको हम बोलते हैं नेगेटिव फीडबैक। पॉजिटिव फीडबैक किसको बोलेंगे? जहां पर मेरा फीडबैक रेजिस्टेंस नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल से कनेक्टेड होगा, उसको हम पॉजिटिव फीडबैक बोलेंगे। तो समझ आ गया नेगेटिव और पॉजिटिव फीडबैक क्या होगा। इधर मेरा नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल से कनेक्टेड है फीडबैक रेजिस्टेंस, इधर मेरा इन्वर्टिंग टर्मिनल से कनेक्टेड है फीडबैक रेजिस्टेंस, ये नेगेटिव फीडबैक हो गया, ये पॉजिटिव फीडबैक हो गया। अब ध्यान देना है, जो ये सेकंड पॉइंट है ये बताता है कि virtual ground कंसेप्ट सिर्फ इसी वाले उसमें वैलिड होगा। virtual ground इस वाले कंसेप्ट में वैलिड नहीं होगा। इस वाले सिस्टम में जब भी हमारे पास पॉजिटिव फीडबैक सिस्टम होगा virtual ground वैलिड नहीं होगा। virtual ground किस पे वैलिड होगा? ओनली नेगेटिव फीडबैक वाले सिस्टम में। तो ये सेकंड पॉइंट हमें बताता है, ठीक है। इसके अलावा थर्ड पॉइंट जो Op Amp से रिलेटेड है, ये आप नोट कर लेना, जो मैंने बताया पॉजिटिव फीडबैक और नेगेटिव फीडबैक। फीडबैक सिस्टम के बारे में आगे भी बढ़ेंगे, छोटा सा बस आपको बताया कि क्योंकि कंडीशन पढ़नी बहुत ज़रूरी है। अगर आपने कंसेप्ट सीख लिया बहुत अच्छी बात है, बट कंसेप्ट कहाँ पर अप्लाई हो रहा है ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो मैं Op Amp में virtual ground की कंडीशंस आपको बता रहा हूँ कि कहाँ कहाँ पर कंडीशंस आपकी वैलिड हो सकती है। तो ये वो नोट कर लेना, मैं अभी इरेज करूँगा उसे, ठीक है। थर्ड पॉइंट अगर हम देखें तो virtual ground concept is only valid for internal terminal, not for external terminals. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आगे आप जब न्यूमेरिकल करेंगे तब इस बारे में ध्यान देना है। क्या virtual ground is only valid for internal terminals, not for external terminals. इसका मतलब क्या हुआ कि अभी देखो यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ कि ये पॉइंट क्या बोल रहा है। इस पॉइंट का मतलब क्या है, ये एक मेरे पास Op Amp है ऐसे, ये एक फीडबैक रेजिस्टेंस, this is R two, इसको आर एफ बोल देते हैं, ये आर वन, ये आर टू, ठीक है। इस कंसेप्ट में ये मेरा एक टर्मिनल है वी वन, ये टर्मिनल है वी टू। इस कंसेप्ट में जो, अ, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है वो ये वाला टर्मिनल है, रेजिस्टेंस के बाद वाला। This terminal is V non inverting, this terminal is V inverting. Non inverting और इन्वर्टिंग टर्मिनल ये वाले नहीं है, ये एक्सटर्नल टर्मिनल्स हैं। तो ये जो दो टर्मिनल्स हैं और ये वाले, ये इंटरनल टर्मिनल्स हैं, और ये जो ये जो दोनों, दोनों टर्मिनल्स हैं ये एक्सटर्नल टर्मिनल्स हैं। जो virtual ground का कंसेप्ट वैलिड होगा ना, वो सिर्फ इन दोनों टर्मिनल्स के लिए है। इसका मतलब यहाँ पर जो voltage होगी वही यहाँ पर voltage होगी मेरी, लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि जो voltage we टू पर है वही voltage we वन पर हो। इस पॉइंट, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट वैलिड नहीं करता। ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट virtual ground कंडीशन को, अ, virtual ground कंडीशन इस वाले, इन वाले पॉइंट पर वैलिड नहीं होती। Virtual ground कंसेप्ट किस पॉइंट पर वैलिड होगा? सिर्फ इंटरनल टर्मिनल पर। इंटरनल टर्मिनल Op Amp के कौन से मैंने आपको बताया, जो जस्ट Op Amp के बाद इसके, इससे इन टर्मिनल से पहले कोई रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए, ये इंटरनल टर्मिनल्स है। डिफ्रेंशिएट आराम से कर सकते हैं आप। जो आउट, अ, बाहर की तरफ टर्मिनल्स हैं वो एक्सटर्नल टर्मिनल्स हैं, जो अंदर की तरफ टर्मिनल्स हैं वो इंटरनल टर्मिनल्स हैं। इंटरनल टर्मिनल्स पे ही virtual ground कंसेप्ट वैलिड होगा, एक्सटर्नल टर्मिनल्स पे virtual ground कंसेप्ट वैलिड नहीं होगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया थर्ड जो, अ, कंसेप्ट है, थर्ड जो पॉइंट है उसका। थर्ड पॉइंट इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि कई बार आप ऐसी गलतियां करोगे न्यूमेरिकल में जहां पर एक्सटर्नल वाले पॉइंट पर आप virtual ground लगा दोगे और क्वेश्चन सॉल्व कर दोगे, आंसर निकाल दोगे, ऑप्शन में आंसर भी होगा, मिस्टेक, ठीक है। थर्ड पॉइंट हमारा हो गया। इसके बाद फोर पॉइंट, फोर्थ पॉइंट एक इंपॉर्टेंट है, क्या है फोर्थ पॉइंट, क्या बोलता है कि जो virtual ground कंसेप्ट है is only valid for, virtual ground concept only valid for closed loop system ये फोर्थ कंसेप्ट सेकंड कंसेप्ट से पहले कराना चाहिए था, बट ठीक है कोई नहीं, आपको लूप सिस्टम तो मैंने बता ही दिया था। बट देखो virtual ground concept only valid for close loop system. इसका मतलब क्या हुआ, ये मेरे पास सिस्टम है, ये एक क्लोज लूप सिस्टम है। ये जो सिस्टम है जो मैंने अभी बताया है ये क्लोज लूप सिस्टम है। अगर मेरे को ओपन लूप सिस्टम बनाना है तो याद करो लास्ट क्लास में आपने एक कंपैरेटर सर्किट किया था। लास्ट लेक्चर में मैंने कंपैरेटर सर्किट कराया था, कराया था ना, ऐसा कुछ करके कराया था, उसमें रेजिस्टेंस नहीं बताया कराया था। ये एक ओपन लूप सिस्टम है। ओपन लूप सिस्टम मतलब इसमें कोई भी फीडबैक लूप नहीं है आउटपुट से इनपुट को कनेक्ट करने के लिए। इसमें एक फीडबैक लूप दिया है आर एफ आउटपुट से इनपुट को कनेक्ट करने के लिए। इसका मतलब ये जो ओपन लूप सिस्टम है इसमें virtual ground वैलिड नहीं होगा। वर्चुअल, virtual ground वैलिड होने के लिए एक तो वो आइडियल Op Amp होना चाहिए, उसका ओपन लूप सिस्टम इन्फाइनाइट होना चाहिए, दूसरा वो क्लोज लूप होना चाहिए, और अगर क्लोज लूप है भी तो क्लोज लूप में वो एक नेगेटिव फीडबैक होना चाहिए, पॉजिटिव फीडबैक नहीं होना चाहिए। इन तीनों पॉइंट्स के अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था, virtual ground concept is only valid for internal terminals, not for outer, external terminals. Internal terminal पे वैलिड होगा, एक्सटर्नल टर्मिनल पे वैलिड नहीं होगा virtual ground कंसेप्ट। ये मैंने आपको बता दिया open open loop system, this is close loop system. ठीक है, ये हमारे फोर पॉइंट हो गए। फिफ्थ पॉइंट के लिए मेरे को दोबारा से आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाना पड़ेगा। कैसे, देखो अगर ये मेरा एक Op Amp है ऐसा कुछ, ठीक है, V output R one R F R one, और यहाँ पर ये ग्राउंड है और यहाँ पर कोई वैल्यू है। ये जो voltage है ये टू वोल्ट है। टू वोल्ट का सोर्स मैंने कनेक्ट किया नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे, इन्वर्टिंग टर्मिनल पे यहाँ पर एक वैल्यू है, बीच में एक ग्राउंड। इस सर्किट में देख के, ये मैं नेक्स्ट पॉइंट बता रहा हूँ, इससे रिलेटेड नहीं है, अलग से बता रहा हूँ, वो पॉइंट मैं बाद में लिखूंगा, बट पहले एग्जांपल के थ्रू समझो इस पॉइंट को। ये एग्जाम, ये एग्जांपल मुझे क्या बता रहा है कि नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे मेरी voltage कितनी है, टू वोल्ट। इन्वर्टिंग टर्मिनल पे ये ग्राउंड दिख रहा है, ग्राउंड का मतलब क्या हुआ, इन्वर्टिंग टर्मिनल पे voltage कितनी है, जीरो।
नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे voltage है टू वोल्ट, इन्वर्टिंग टर्मिनल पे voltage है zero volt. Virtual ground, virtual ground concept में क्या होता है, जो voltage यहाँ पर होगी नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे वही voltage इन्वर्टिंग टर्मिनल पे होगी। उस कंसेप्ट में हमें इन्वर्टिंग टर्मिनल की voltage नहीं पता होती थी, बट यहाँ पर तो हमें पता है ना। कैसे पता है? पता है ग्राउंड है, इन्वर्टिंग टर्मिनल पे तो इन्वर्टिंग टर्मिनल तो जीरो हो गया ना हमारा, वो टू वोल्ट कैसे होगा? कोई भी ग्राउंड टू वोल्ट हो सकता है? नहीं हो सकता। इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल भी हमें पता है, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे हमने टू वोल्ट दिया हुआ है तो इसको भी हम जीरो नहीं मान सकते, या इसको भी ग्राउंड नहीं बोल, बोल सकते। क्यों? क्योंकि इन्वर्टिंग टर्मिनल ग्राउंड है इसलिए इसको भी ग्राउंड बोलते हैं। नहीं, इस पर तो टू वोल्ट कनेक्टेड है ना, साफ साफ दिख रहा है। तो हमें साफ दिख रहा है नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे टू वोल्ट है, इन्वर्टिंग टर्मिनल पे जीरो वोल्ट है, तो इसमें virtual ground कंसेप्ट कहाँ से वैलिड हो गया? समझ आया? फिफ्थ पॉइंट जो मेरा है वो यही कहता है कि इफ़ अगर हमें पता है कि दोनों टर्मिनल्स पे जो voltage है वो नोन है तो virtual ground वैलिड नहीं होगा। यहाँ पर हमें इस टर्मिनल की voltage भी पता है माइनस टू वोल्ट, इस टर्मिनल voltage की भी पता है जीरो वोल्ट, क्यों? ग्राउंड है। तो इस केस में virtual ground कंसेप्ट वैलिड नहीं होगा। तो बेसिकली ये क्या कह रहा है, virtual ground concept is not valid when we know the voltage of both of the terminal, that is inverting terminal and non inverting terminal. तो ये पॉइंट आप लिख लो, ये मैं इसे रेस कर रहा हूँ और कहीं तो जगह नहीं, यहीं पे लिखना पड़ेगा। जो एक्सप्लेनेशन मैंने बताई है हर पॉइंट के साथ वो आप नोट ज़रूर कर लेना, क्योंकि पॉइंट्स याद करने से कोई फ़ायदा नहीं है जब तक आपको पता ना हो वो वैलिड कहाँ पर है। तो बेसिकली फिफ्थ पॉइंट मेरा क्या बोलता है virtual ground के बारे में, virtual ground is not valid if if the voltage of both terminal is known. अगर वो बहुत दोनों टर्मिनल की voltage हमें पता है तो virtual ground कंसेप्ट वैलिड नहीं होगा। तो इसके अलावा और, अ, फाइव पॉइंट के अलावा और एक और पॉइंट है, वो मैं तब बताऊंगा जब वो कंसेप्ट पढ़ाऊंगा। दैट मीन्स आप एक स्पेस थोड़ा सा, अगर आपका स्पेस है तो स्पेस छोड़ दीजिएगा। एक कंसेप्ट और है virtual ground के बारे में कि कहाँ पर वैलिड होता है नहीं होता, वो मैं बताऊंगा जब मैं वो कंसेप्ट कराऊंगा। तो इसमें एक पॉइंट और है कि एक जगह और virtual ground वैलिड हो, नहीं, इनवैलिड होता है, वो तब बताऊंगा जैसे जैसे आगे, आगे हम बढ़ेंगे तब आपको बताऊंगा, क्योंकि अभी से बताने का फ़ायदा नहीं, कंफ्यूज हो जाओगे। तो ये कुछ कंडीशंस थी जहाँ पर virtual ground कंसेप्ट हमारा वैलिड नहीं होता या जहाँ पर भी होता है। तो इन चीज़ों को याद रखना बहुत ज़रूरी है। virtual ground कंसेप्ट अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो ये पहले पता होना चाहिए कि वो वहाँ पर एप्लीकेबल है भी या नहीं, ठीक है। इसके अलावा अब एग्जाम्पल देख लेते हैं virtual ground से रिलेटेड कि आ, क्या है virtual ground क्या नहीं है। उससे पहले आइडियल Op Amp के बारे में थोड़ा सा आपको बताता हूँ। आइडियल Op Amp के बारे में हम डिस्कस अभी तक नहीं किया, बस हमें इतना ही डिस्कस किया है कि आइडियल Op Amp का जो ओपन लूप गेन है वो इनफाइनाइट होता है। थोड़ा सा और भी कुछ है आइडियल Op Amp के बारे में बताने के लिए, तो वो मैं यहाँ पे डिस्कस करता हूँ आपसे। I hope अभी इसमें virtual ground वाले कंसेप्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इतना ही है virtual ground कंसेप्ट, अब सारा इसका एप्लीकेशन पे आता है, मतलब कंसेप्ट इतना ही है। अब जो सारा काम है इसके एप्लीकेशन पे आता है कि आप इसको अप्लाई कैसे कर रहे हो और कहाँ कहाँ पर ये अप्लाई हो रहा है, मैंने बता दिया कंडीशंस। पहला काम था कि virtual ground कंसेप्ट होता क्या है, दूसरा काम था कि virtual ground कंसेप्ट की कंडीशंस क्या है, तीसरा काम क्या होगा इसकी एप्लीकेशन। ठीक है, एक आइडियल Op Amp देखते हैं। ये एक आइडियल Op Amp है, ठीक है, ये नॉन ये इन्वर्टिंग टर्मिनल, ये नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल। पहली चीज आइडियल Op Amp में क्या होती है कि इसका ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होता है, ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होता है। आइडियल Op Amp में आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या रखनी, याद रखनी है, जब भी आपके पास आइडियल Op Amp हो तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात क्या याद रखनी है कि उसका ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होगा। दूसरी चीज़ क्या है, आइडियल Op Amp में जो इंटरनल करंट होता है वो ज़ीरो होता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से सुनना, ध्यान से याद भी रखना इस बात को कि आइडियल Op Amp में जो करंट होता है इंटरनल टर्मिनल के बाद जो करंट होता है वो जीरो होता है। आइडियल Op Amp के इंटरनल इंटरनली आइडियल Op Amp में कोई करंट नहीं होता, जीरो करंट होता है आइडियल Op Amp में। जीरो करंट कैसे होता है, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल के बाद अगर कोई चीज़ है, तो इन्वर्टिंग टर्मिनल से पहले अगर कोई रेजिस्टेंस है तो वहाँ पर जो हो वो हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता हमें। इन्वर्टिंग इंटरनल टर्मिनल के बाद अगर आइडियल Op Amp तो इंटर्न इंटरनल टर्मिनल के बाद उसका जो करंट होगा वो जीरो होगा, ठीक है। इंटरनल टर्मिनल के बाद Op Amp में करंट जीरो होता है आइडियल Op Amp में। इंपॉर्टेंट बात है ये एक, तो ये चीज़ हमेशा याद रखनी है। ये एक आइडियल Op Amp है और इसमें जो इंटरनल करंट है वो ज़ीरो है। कैसे? बेसिकली ए ओ एल में पता है क्या है, इनफाइनाइट, जो कि होता है वी डी अपॉन में V in V output upon V D, ऐसा कुछ होता है। इसके बाद अगर मैं इसका इनपुट रेजिस्टेंस देखूं, इनपुट इंपेडेंस क्या होगा इस Op Amp का, इनपुट रेजिस्टेंस क्या होगा, इनपुट रेजिस्टेंस होगा V D upon I in.
मुझे पता है आई इन तो मेरा ज़ीरो है। आई इन ज़ीरो कैसे है? मैंने बताया कि आइडियल Op Amp में इनपुट करंट हमेशा ज़ीरो होता है, इनपुट करंट हमेशा ज़ीरो होता है। इन्वर्टिंग टर्मिनल पे ना तो कोई करंट आ सकता और नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल से ना तो कोई करंट जा सकता। तो इंटरनली Op Amp में कोई करंट नहीं होता। आइडियल Op Amp की बात कर रहा हूँ मैं। अगर आइडियल Op Amp में इनपुट करंट ज़ीरो होता है तो ये इन्फाइनाइट हो गया ना, input impedance, input resistance infinite हो गया। दैट मीन्स जो यहाँ से जो रेजिस्टेंस है Op Amp का, आइडियल Op Amp का, वो इन्फाइनाइट हो गया, ठीक है। और यहाँ से अगर इन, वो इम्पिडेंस, इनपुट रेजिस्टेंस इसका ज़ीरो हो गया तो एक और बात निकल के सामने आती है जो कि है कि अगर Op Amp, अगर Op Amp यहाँ पर देखो, अगर Op Amp आइडियल है, आइडियल है तो उसमें इनपुट रेजिस्टेंस उसका इन्फाइनाइट होगा। अभी मैंने बताया, हमें ये पता है आइडियल Op Amp में ओपन लूप गेन हमेशा इन्फाइनाइट होता है, ये तो हमें पता ही। दूसरी चीज़ क्या है, आइडियल Op Amp का आउटपुट इंपिडेंस ज़ीरो होता है। वहीं पर अगर हम प्रैक्टिकल Op Amp देखें, प्रैक्टिकल Op Amp में क्या होता है, जो इनपुट इंपिडेंस होता है वो अप्रॉक्स टू मिली मेगा ओम के बराबर होता है। अप्रॉक्स वैल्यू बता रहा हूँ मैं आपको। Output impedance, output resistance 50 to 80 ohm हो सकता है। ओपन लूप गेन जो है प्रैक्टिकल Op Amp का वो ten raise to the power six के आसपास हो सकता है। ये वैल्यूज़ है आइडियल Op Amp की, ये वैल्यूज है, ये वैल्यूज है प्रैक्टिकल Op Amp की। आइडियल Op Amp और प्रैक्टिकल Op Amp के बारे में जो डिस्कशन करना था वो यही था कि आइडियल Op Amp में इंटरनल करंट जो है वो ज़ीरो होता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ओके, ये नोट कीजिए। फिर इसके बाद कुछ एग्जांपल्स करते हैं, ठीक। एक एग्जांपल देख लेते हैं। अब हमें virtual ground कंसेप्ट आ गया और आइडियल Op Amp के बारे में जो नॉलेज थी वो हो गई, आइडियल Op Amp के बारे में जो पता होना था वो हो गया। अब एक क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन कैसा है ये देखो, ये एक Op Amp है, ये दो रेजिस्टेंस दिए हुए हैं, ये आउटपुट दिया हुआ है, ये वाला रेजिस्टेंस आर वन है, दिस इज आर टू, और नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल हमारा ग्राउंड दिया हुआ है। ये, ये वी। इस केस में मुझे आउटपुट निकालना है, Op Amp का आउटपुट निकालना है, और ये एक आइडियल Op Amp है, ये एक आइडियल Op Amp है, उस केस में मुझे आउटपुट निकालना है। आर वन आर टू की वैल्यू नहीं दी है, जनरल टर्म दी हुई है। हम एक, हमारे पास जो आंसर आएगा वो एक जनरल टर्म आएगी, कोई आउटपुट, अ, मतलब कोई, अ, न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं आएगी। जनरली इसका हम आउटपुट निकालेंगे। कैसे निकालना है देखो, पहले बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें virtual ground वैलिड होगा नहीं होगा। तो देखो नेगेटिव फीडबैक सिस्टम है। दूसरा पॉइंट क्या है, इसका जो ओपन लूप गेन है वो इनफाइनाइट है, दोनों कंडीशन वैलिड हो रही हैं, उसके अलावा और कोई कंडीशन नहीं थी, दोनों कंडीशन वैलिड virtual ground की, दैट मीन्स ये virtual ground इसमें फॉलो हो रहा है। Virtual ground इसमें फॉलो हो रहा है तो जो voltage यहाँ पर है इन्वर्टिंग टर्मिनल पे, वही voltage यहाँ पर होगी non inverting non inverting terminal पे। जो voltage यहाँ पर है वही voltage यहाँ पर होगी, तो यहाँ पर मेरा क्या हो गया, जीरो वोल्ट, जीरो वोल्ट यहाँ पर हो गया, इस पॉइंट पर जीरो वोल्ट हो गया। यहाँ पर मैं इसको इन, एक इनपुट सिग्नल दे रहा हूँ, कोई भी इनपुट voltage दे रहा हूँ, इनपुट वैल्यू दे रहा हूँ। यहाँ पर मेरा करंट फ्लो हो रहा है वो है आई वन, और यहाँ पर मेरा करंट फ्लो हो रहा है वो है आई टू। करंट ऐसे आके ऐसे जा रहा है। मुझे इतना पता है एक आइडियल Op Amp है, आइडियल Op Amp है क्यों, ओपन लूप गेन इसका इनफाइनाइट है, आइडियल Op Amp है तो इसमें इंटरनल करंट तो जीरो होगा ही होगा। दैट मीन्स इसमें जो इंटरनल करंट है वो जीरो एम्पियर है। यहाँ पर भी, ये यहाँ पर लिखता हूँ मैं, और यहाँ पर भी जो करंट जा रहा है वो जीरो एम्पियर है। इस पॉइंट पर भी जो करंट जा रहा है वो जीरो एम्पियर है। थोड़ा बड़ा बनाऊँ क्या, दिख रहा है, बनाई देता हूँ। देखो इस न्यूमेरिकल को दोबारा देखो, इस क्वेश्चन को।
This is R one, this is R two, this point is ground, that is non-inverting terminal is ground, this is V input, this is V inverting terminal. देखो यहाँ पर नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है, ये जीरो पॉइंट जीरो पोटेंशियल पर है क्योंकि ग्राउंड है, सेम एज इट इज यहाँ पर भी जीरो वोल्ट होगा। क्यों? Non inverting terminal inverting terminal के बराबर होगा। क्यों? Because A O L equals to infinite, इसलिए V D equals to zero, इसलिए V non inverting equals to V inverting, that is virtual ground concept. ठीक है, नॉन इन्वर्टिंग इन्वर्टिंग इक्वल होगा, इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग कितना है मेरे पास जीरो वोल्ट, तो इन्वर्टिंग भी जीरो वोल्ट हो गया। हमें एक और चीज़ पता है आइडियल Op Amp में, एक और चीज़ क्या होती है, आइडियल Op Amp में इंटरनल करंट जीरो होता है। अगर इस ब्रांच में, इस ब्रांच में आई वन करंट फ्लो हो रहा है और इस ब्रांच में आई टू करंट फ्लो हो रहा है, तो हमें पता है कि इस पॉइंट के बाद, इंटरनल पॉइंट के बाद Op Amp के अंदर कोई भी करंट नहीं जाएगा, Op Amp के अंदर कोई भी करंट नहीं जाएगा, जीरो करंट होगा क्योंकि आइडियल Op Amp है। इसके बाद यहाँ पर अगर मैं देखूँ आई वन करंट निकालूँ, आई वन करंट क्या होगा, इधर देखो, आई इधर निकालता हूँ, आई वन करंट क्या होगा, आई वन करंट क्या होगा, this voltage minus this voltage upon में resistance, that means I one is input voltage V I minus zero volt upon R one. अब देखो आई टू करंट क्या होगा, this voltage minus this voltage, ये क्या है, ये आउटपुट टर्मिनल है ना मेरा, ये आउटपुट टर्मिनल है मेरा, this voltage minus this voltage upon resistance, ये मेरा आई टू होगा, तो आई टू की वैल्यू भी निकाल लेते हैं, zero minus V output upon R two, that is minus V output upon R two, और ये हो जाएगा V input upon R one, I one. ये मेरे पास आई वन और आई टू की वैल्यूज आ गई हैं। ठीक है, अब इधर देखो, क्योंकि Op Amp के अंदर कोई करंट नहीं जा रहा, तो ये जो आई वन करंट है ये ही आई टू करंट हो जाएगा, करंट ऐसे आएगा और ऐसे निकल जाएगा। क्यों? इंटरनल करंट तो Op Amp में जीरो होता है आइडियल Op Amp में, तो अंदर कोई करंट जाएगा ही नहीं। इसका मतलब आई वन और आई टू बराबर है। तो इस एक्सप्रेशन में से अगर मैं आई वन आई टू को बराबर लिखूँ, ये are to है, तो मेरे पास आउटपुट क्या आ जाएगा, V output will be minus R two upon R one into V I V input. ये देखो एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, एक स्टैंडर्ड सर्किट भी है, बाद में बताऊंगा आगे, बट अभी, अभी के लिए समझो, बस मैंने एग्जांपल के लिए बताया। क्या बताया आपको, virtual ground कंसेप्ट का एग्जांपल मैंने आपको बताया कि virtual ground कंसेप्ट वैलिड कैसे होता है। साथ में आइडियल Op Amp के बारे में बताया कि अगर आपके पास इनफाइनाइट है तो आइडियल Op Amp होगा और Op Amp का इंटरनल करंट जीरो होगा। डेफिनेटली अगर किसी Op Amp में virtual ground, virtual ground concept valid हो रहा है तो वो आइडियल आइडियल Op Amp है, और अगर आइडियल Op Amp है तो उसका इंटरनल करंट जीरो होगा। तो हमेशा ये याद रखना, जिसमें भी तुम आई, virtual ground कंसेप्ट अप्लाई कर रहे हो उसमें उसका इंटरनल करंट हमेशा जीरो ही होगा, ठीक है। इसके बाद एक एग्जांपल देख लेते हैं, ये तो मैंने जनरल के बताया। इसके बाद एक न्यूमेरिकल मतलब कोई न्यूमेरिकल वैल्यू का एग्जांपल देख लेते हैं, तो हमारा virtual ground कंसेप्ट का आज का जो लेक्चर है वो पूरा हो जाएगा। फिर नेक्स्ट लेक्चर से हम नॉन इन्वर्टिंग और इन्वर्टिंग एम्पलीफायर्स को अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो आ, एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं, मैं आपको एक न्यूमेरिकल करा देता हूँ इस पर थोड़ा इधर। ये हमें एक सर्किट दिया हुआ है, ये नॉन इन्वर्टिंग, यहाँ पर हमें एक करंट दिया हुआ है वन मिली एम्पियर का करंट सोर्स, ये ग्राउंड है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, उसके बाद ये ग्राउंड है, ये वन किलो ओम, ये भी वन किलो ओम और this is three kilo ohm. Resistance की value one kilo ohm, red से लिख देता हूँ उनको, this is also one kilo ohm, this is three kilo ohm. ये वन मिली एम्पियर का करंट सोर्स दिया हुआ है, यहाँ से हमें आउटपुट लेना है। Op Amp का जो ओपन लूप गेन है वो इनफाइनाइट है। इस न्यूमेरिकल में मुझे बताना है कि आउटपुट क्या होगा। आउटपुट क्या होगा, सारा कंसेप्ट जितना भी हमने अब तक पढ़ा है, क्या पढ़ा है, और virtual ground कंसेप्ट पढ़ा है, उसके बाद आइडियल Op Amp के बारे में देखा है कि इंटरनल करंट जो होता है वो जीरो होता है। तो सारे कंसेप्ट इससे अप्लाई करेंगे और देखेंगे कि जो हमने पढ़ा है वो अप्लाई हो रहा है नहीं हो रहा।
ठीक है, ये three ohm, three K ohm, one K ohm. एक चीज़ और, अगर जो हमारा वोल्टेज है वो नॉर्मल वोल्टेज है और जो रेजिस्टेंस है वो किलो ओम्स में है, तो डेफिनेटली जो भी हम कैलकुलेशन ओम्स को और करंट को लेकर करते हैं वो जिसमें उसमें करंट आएगा हमारा वो मिली एम्पियर्स में आएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। मैं बार बार न्यूमेरिकल सॉल्व करते टाइम के नहीं लिखूंगा। अगर आपको पता है कि आपका रेजिस्टेंस जो है वो किलो ओम्स में और वोल्टेज नॉर्मल वोल्ट्स में है, that means normal standard unit में वोल्ट में, और जो रेजिस्टेंस है वो किलो ओम में है, इसका मतलब जो करंट होगा वो मिली एम्पियर में आएगा, आपको अज्यूम करना है। सॉल्व करके देखोगे तो भी मिली एम्पियर में आएगा, बट बार बार के लगाना या बार बार थाउजेंड लिखना सही नहीं होगा। तो हमें पता है कि जब भी रेजिस्टेंस किलो ओम में होता है तो आउटपुट जो है हमारा वो मिली एम्पियर में आता है, तो ये ध्यान रखना है। इसके बाद अगर मैं देखूँ यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो क्या करना है हमें, ये ग्राउंड है, ये मेरा ग्राउंड है, यहाँ पर ग्राउंड होने के बाद जो करंट होगा इंटरनली वो ज़ीरो होगा। क्यों? आइडियल Op Amp है भाई, आइडियल Op Amp में इंटरनल करंट, इंटरनल करंट जो होता है Op Amp का वो ज़ीरो होता है, आइडियल Op Amp में ज़ीरो कर दिया। इधर भी ज़ीरो करंट होगा, ना तो कोई करंट जा रहा है ना कोई करंट आ रहा है। आइडियल Op Amp में ये होता है इंटरनल करंट जीरो होता है हमेशा। जीरो कर दिया मैंने करंट। अब इस ब्रांच में जीरो करंट है भाई, इस ब्रांच में जीरो करंट है, इसका मतलब जो रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस ड्रॉप भी जीरो होगा। भाई किसी रेजिस्टेंस के में अगर जीरो करंट फ्लो हो रहा है तो उसमें वोल्टेज ड्रॉप कितना हुआ, जीरो, तो वोल्टेज ड्रॉप भी जीरो हो गया। यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप जीरो है, इसका मतलब यही तो हुआ कि यहाँ पर इस पॉइंट पर जो वोल्टेज ड्रॉप है वो भी जीरो हुआ। That means non inverting terminal पे वी नॉन इन्वर्टिंग पर जीरो वोल्ट है, वी नॉन इन्वर्टिंग पे जीरो वोल्ट है, दैट्स वाई वी इन्वर्टिंग पर भी जीरो वोल्ट हो जाएगा because of virtual ground concept which is valid here, just because of the open loop gain is infinite and this is an ideal op amp. तो ओपन uh, इसकी वजह से virtual ground कंसेप्ट उसमें वैलिड होगा और इन्वर्टिंग टर्मिनल की वोल्टेज भी जीरो हो जाएगी, नॉन इन्वर्टिंग जीरो। मैंने अभी आपको प्रूफ की नॉन इन्वर्टिंग, नॉन इन्वर्टिंग जीरो क्यों है, करंट फ्लो उसमें जीरो हो रहा है, जीरो करंट फ्लो हो रहा है किसी रेजिस्टेंस में, तो उसके अक्रॉस जीरो वोल्टेज ड्रॉप होगा और जीरो वोल्टेज ड्रॉप है इसलिए यहाँ पर वोल्टेज जीरो अप्लाई होगी और यहाँ पर भी जीरो वोल्टेज होगी इस पॉइंट पर। इसको थोड़ा छोटा लिख देता हूँ, जीरो एम्पियर, और इस पॉइंट पर जीरो वोल्ट होगा। ठीक है, ये वन मिली एम्पियर आ रहा है, यहाँ पर तो कुछ जा ही नहीं रहा, इसका मतलब सारा करंट इधर जा रहा है। इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है, जो कि मैं ऐसे ही नाम दे देता हूँ आई वन, आई टू ले देते हैं, I two, I two three kilo ohm में अगर फ्लो हो रहा है तो यहाँ पर जो वोल्टेज है और यहाँ पर जो वोल्टेज है वो ये जीरो वोल्टेज ही आउटपुट वोल्ट है, तो मैं इस करंट को निकाल सकता हूँ। आई टू की वैल्यू क्या होगी, this voltage zero minus output voltage upon three kilo ohm, that is minus V output upon three. ठीक है, ये मेरे पास आ गया।
इसके बाद अगर मैं यहाँ पर देखूँ, जो मेरा आई टू है, जो आई टू करंट है वो सेम करंट है जो ये करंट जा रहा है वन मिली एम्पियर का, ये वन मिली एम्पियर का करंट सोर्स है, वन मिली एम्पियर का करंट सोर्स है। तो जो मेरा आई टू है वही वन मिली एम्पियर है, क्योंकि देखो यहाँ पर तो करंट जीरो हो रहा है, तो जो करंट यहाँ से फ्लो हो रहा है वही इसमें जा रहा है, तो I two one milli ampere है, मिली एम्पियर नहीं लिखूंगा। आउटपुट मेरा क्या हो गया, माइनस थ्री वोल्ट, यहाँ से मेरा आउटपुट माइनस थ्री वोल्ट आ गया, ठीक है। तो इस कंसेप्ट मतलब इस न्यूमेरिकल से आपको क्या पता लगा, क्या पता लगा कि इनपुट जो करंट होता है वो जीरो होता है आइडियल Op Amp में, और virtual ground वैलिड होगा अगर इनपुट करंट जीरो है तो इसके जो इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो voltage है वो भी जीरो होगी। इसका मतलब नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे जीरो voltage, इन्वर्टिंग टर्मिनल पे भी जीरो voltage हो जाएगा। इसकी वजह से जो सेम करंट यहाँ से आ रहा है वही करंट यहाँ से बाईपास हो जाएगा इसके फीडबैक रेजिस्टेंस में, और वही हमारे पास आ गया आउटपुट, ठीक है। इसमें एक इंटरेस्टिंग बात, इंटरेस्टिंग क्या मतलब देख लो, अगर ये रेजिस्टेंस ना भी हट, ना भी होता, वन किलो ओम का रेजिस्टेंस नहीं भी होता तो कोई फर्क, फर्क नहीं पड़ता। तो आप करके देखना, ये खुद से करके देखना, ये वन किलो ओम का रेजिस्टेंस हटा के फिर दूसरे दोबारा सॉल्व करना, आउटपुट हमारा तीन थ्री वोल्ट ही आएगा, माइनस थ्री वोल्ट ही आएगा आउटपुट। तो ये ध्यान रखना है, ये रेजिस्टेंस हटा के इस क्वेश्चन को दोबारा सॉल्व करो आप अपने आप से, और फिर आउटपुट निकाल के देखो सेम आएगा। इस रेजिस्टेंस का कोई मतलब नहीं है, मैंने इसको शॉर्ट भी कर देना तब भी कोई बात नहीं होगी, तब भी ये, अ, न्यूमेरिकल का आंसर सेम ही होगा, ठीक है। इसके अलावा, अ, एक न्यूमेरिकल और देख लेते हैं, एक कंसेप्ट आपको बताना है, अ, आइडियल Op Amp और प्रैक्टिकल Op Amp से रिलेटेड। अभी वही चल रहा है, आइडियल Op Amp के बारे में डिस्कशन, डिस्कशन चल रही है। तो एक, अ, न्यूमेरिकल और देख लेते हैं, छोटा सा, एक छोटा सा कंसेप्ट मेरे को आपको समझाना है, बट उस कंसेप्ट को मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाऊंगा, सीधा बताऊंगा नहीं। बता दूंगा तो आपको याद तो हो जाएगा बट समझ नहीं आएगा, समझ भी आ जाएगा थोड़ा एक्सप्लेन कर दूंगा तो, बट फिर भी एक अगर आप एग्जाम्पल के थ्रू कंसेप्ट को, अ, समझोगे तो वो चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ, समझ में आती हैं, क्योंकि हम इंजीनियर्स को हमेशा फैक्ट्स चाहिए होते हैं, किसी भी काम को करने से पहले पता होना चाहिए क्यों हो रहा है। ऐसे ही मतलब हो रहा है तो वो तो फिर तो उसका कोई रीज़न नहीं रहेगा। तो देखो एक Op Amp लेते हैं, ये भी एक आइडियल Op Amp है। आइडियल Op Amp के बारे में बात करूँ तो इसका गेन जो होगा वो इन्फिनाइट होगा। इसके अलावा यहाँ पर वन किलो ओम का, राइट से लिखता हूँ ये वैल्यूज़, वन किलो ओम का एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है और one kilo two kilo ohm का रेजिस्टेंस यहाँ पर है, वन किलो ओम का यहाँ पर, टू किलो ओम का यहाँ पर है। यहाँ पर मैं इसको एक इनपुट दे रहा हूँ फाइव वोल्ट का, और नॉन, जो मेरा नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल है वो उसको मैं ग्राउंड कर देता हूँ।
इस केस में मुझे आउटपुट निकालना है कि इस केस में मेरा आउटपुट क्या होगा। आउटपुट क्या होगा इस केस में, देखो इंटरनल करंट जीरो है, यहाँ पर ये नॉन इन्वर्टिंग है, V non inverting which is zero volt, क्योंकि ग्राउंड है तो यहाँ पर भी जीरो वोल्ट हो जाएगा। सिंपल सी बात है, यहाँ पर भी जीरो वोल्ट हो जाएगा, यहाँ पर जीरो वोल्ट हो जाएगा। यहाँ पर जो करंट फ्लो हो रहा है इस वाले उसमें सर्किट में वो आई वन है, इसमें फ्लो कितना हो रहा है आई टू। अगर मैं आई वन निकालूँ यहाँ से, आई वन कितना हो जाएगा भाई, आई वन इस इसमें फ्लो हो रहा है five volt minus zero volt upon one kilo ohm, five minus zero upon one, five minus zero upon one that is one, five ampere milli ampere. I two कितना हो जाएगा, आई टू क्या हो जाएगा, zero minus output upon two, minus output upon two I two. क्योंकि हमें पता है कि इंटरनली Op Amp में कोई करंट नहीं जा रहा, तो आई वन ही आई टू होगा, तो आई वन आई टू के इक्वल अगर मैं रख दूँ, आई वन की वैल्यू फाइव मिली एम्पियर है, तो आई वन आई टू की जगह आई वन लिख दूँ minus V output upon two, और आई वन की वैल्यू मेरे पास फाइव मिली एम्पियर है, five equals to minus V output upon two, that means V output मेरे पास कितना हो जाएगा, माइनस टेन वोल्ट। ठीक है, यहाँ पर मेरा जो ओपन लूप गेन है वो इनफाइनाइट। ठीक है, इस क्वेश्चन को इसी सेम क्वेश्चन में मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा इसे, थोड़ा सा मॉडिफाई करके, ये क्वेश्चन समझ आया, कुछ भी नहीं था, virtual ground कंसेप्ट लगाया और मैंने आउटपुट निकाल दिया। अब तो ये फैमिलियर हो गए होंगे इस प्रोसीजर से जो भी करना है, क्योंकि हर Op Amp का जो क्वेश्चन है वो ऐसे ही सॉल्व होगा, इसी प्रोसीजर से सॉल्व होगा। तो अपने आपको हैबिचुअल बनाओ खुद से, जो मैं नोट्स बना रहे हो आप अपने, तो खुद से भी करके देखो। अगर मैं कर रहा हूँ आप मेरे साथ साथ सॉल्व करो, खुद से करके देखो, हो जाएगा। फर्स्ट न्यूमेरिकल आपने देखा कैसे सॉल्व होना था, सेकंड एग्जाम्पल खुद से साथ पे मेरे साथ में सॉल्व करो, कुछ मतलब कुछ नहीं समझ आता तो तभी के तभी देख लो, बट साथ साथ सॉल्व करते रहो, तो उससे आपको हैबिचुअल एक हैबिट बनेगी इस वाले इस तरह के न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, क्योंकि प्रोसीजर यही होता है, प्रोसीजर Op Amp के न्यूमेरिकल का यही यही होता है जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ। ठीक है, इस क्वेश्चन में अगर मैं एक बार देखूँ, यहाँ पर आपको ओपन लूप गेन इनफाइनाइट ना देके टेन दे दूँ, that is A O L equals to ten. ठीक है, यहाँ पर मैंने ओपन लूप गेन आपको टेन दे दिया। अब क्योंकि ओपन लूप गेन यहाँ का यहाँ पर आपका इनफाइनाइट नहीं है, दैट मीन्स जो virtual ground कंसेप्ट था वो वैलिड नहीं होगा।
virtual ground concept valid नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये जो Op Amp है ये प्रैक्टिकल Op Amp है। अभी तक तो हमने आइडियल Op Amp के बारे में बात की थी, एक प्रैक्टिकल Op Amp के बारे में बात करते हैं कि प्रैक्टिकल Op Amp में अगर आपको आउटपुट निकालना हो तो कैसे निकालोगे। ठीक है, अब देखो इसमें जो virtual ground कंसेप्ट है वो तो वैलिड होगा नहीं, तो इसको सॉल्व करने का तरीका अलग होगा। यहाँ पर जो है voltage वो भी इन्वर्टिंग होगी। ठीक है, अब देखो जो I one होगा, I one वो क्या होगा मेरे पास, 5 वोल्ट माइनस वी इन्वर्टिंग, यहाँ पर इस पॉइंट पर वी इन्वर्टिंग voltage है ना, अपॉन 1, ये। यहीं पर अगर मैं देखूं आई टू क्या होगा, आई टू क्या होगा हमारा, आई टू होगा V inverting minus V output upon two. इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं। सॉल्व क्या करना है, ये देखो यहाँ पर ए ओ एल की वैल्यू हमें 10 दी हुई है, ए एल की वैल्यू 10 दी हुई है, और ए ओ एल का मतलब क्या होता है, V output upon V D. V output upon V D क्या होता है, V non inverting minus V inverting equals to 10। V non inverting हमारे पास 0 दिया हुआ है। देखो virtual, virtual ground concept valid नहीं है, बट इतना तो पता ना कि वी नॉन इन्वर्टिंग 0 है, तो नॉन इन्वर्टिंग 0 पुट करेंगे, V output upon V inverting की वैल्यू माइनस टेन आ जाएगी, और वी इन्वर्टिंग यहाँ से अगर हम निकाल लें, वी इन्वर्टिंग कितना हो जाएगा, V output upon 10 minus का, ये मेरे पास वी इन्वर्टिंग की वैल्यू यहाँ पे आ गई। ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद मैं इस पॉइंट पर, ये जो इन्वर्टिंग टर्मिनल है इस पॉइंट पर अगर के सी एल लगाऊं, K C L at V inverting, K C L लगाऊं इस पर, तो देखो करंट आ रहा है V inverting minus five upon one plus V inverting minus zero, V inverting minus output voltage upon two equal to zero. Two का मल्टीप्लाई कर दो, two V input V inverting minus ten plus V inverting minus V output equal to zero. तो ये three V inverting minus ten minus V output equal to zero. Inverting का फॉर्मूला अभी हमने, अब इन्वर्टिंग वैल्यू अभी हमने निकाल लिया minus V output upon ten. तो यहाँ पर minus V output upon ten मैं पुट करूँगा three minus V output upon ten minus ten minus V output equal to zero. तो कितना हो जाएगा, minus three V output upon ten minus V output equals to ten. कितना हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो minus three V output minus ten V output equals to hundred, that is, uh, minus thirteen V output equals to hundred. V output will be hundred minus hundred upon thirteen, इतना आ जाएगा। उसको सॉल्व करेंगे तो, uh, hundred upon thirteen, seven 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 point six nine, hmm, seven point six nine आ जाएगा। तो वी आउटपुट मेरा seven point six nine volt आ गया, माइनस का minus seven point six nine volt, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लूँ V output equals to minus seven point six nine volt मेरा आ गया जब मेरे को गेन टेन दिया, ठीक है, ओके। तो ये प्रैक्टिकल Op Amp है। सेम क्वेश्चन में अगर मैं, इससे पहले मैंने आइडियल Op Amp बताया था, आइडियल Op Amp का केस बताया था। सेम क्वेश्चन में अगर मैं इसका गेन टेन की जगह टेन थाउजेंड कर दूं, सेम क्वेश्चन में अगर मैंने इसका, आ, जो गेन है ओपन लूप गेन वो, टेन थाउजेंड कर दिया, इसके बाद अगर हम देखें क्या क्या चेंजेस होंगे। आ, ए वाला अगर मैंने टेन थाउजेंड कर दिया, सेम क्वेश्चन में मॉडिफाई, मॉडिफिकेशन कर लेते हैं, टेन थाउजेंड तीन जीरो पड़ जाएंगे इधर भी और इधर भी, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा ten raise to the power four, V inverting minus V output upon ten raise to the power four. इसका मतलब जब मैं यहाँ पर इसकी वैल्यू पुट करूँगा तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा ten raise to the power four, that mean minus three ten raise to the power four, multiply करूँगा इसको मैं और ये तो हो जाएगा ten raise to the power five आ जाएगा, ठीक है।
और अगर मैं एक मिनट, ये मेरा इन्वर्टिंग जो है V output upon ten raise to the power four आ गया। इसको मुझे यहाँ पर प्लेस करना है, यहाँ पर इन्वर्टिंग के लिए ten V output upon ten raise to the power four आ गया, ठीक है। इसके बाद एक काम करते हैं, इसकी बात की कैलकुलेशन खुद से कर लेते हैं, ठीक है। ये minus minus three V output upon ten raise to the power four minus ten raise to the power कितना हो जाएगा five minus ten raise to the power four V output equals to zero, ठीक है। इसके बाद ये सारा, इसके बाद minus three V output minus ten raise to the power four V output equals to ten raise to the power five कितना हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली। मैं आउटपुट को बाहर निकालूं, minus three minus ten raise to the power four equals to ten raise to the power five, ये approximately ten raise to the power four ही आएगा। That means V output will be ten volt, ये अप्रॉक्स वैल्यू है। तो अगर मैं गेन को टेन थाउजेंड करता हूँ तो मेरा जो आउटपुट है वो टेन वोल्ट आ रहा है गेन टेन थाउजेंड करने पे। और गेन जब मेरा टेन था तब कितना आ रहा था, माइनस सेवन पॉइंट फाइव। इससे पहले वाले एग्जांपल में आप देखो, अपनी कॉपी पे आपने नोट किया होगा, इससे पहले वाले एग्जांपल में जब मैंने यहाँ इन्फाइनाइट लिया था तब भी मेरा जो आउटपुट था वो टेन वोल्ट आ रहा था, टेन वोल्ट आ रहा था ना। इससे पहले जब मैंने सेम सर्किट में, मैंने इस सर्किट से तीन क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, तीन न्यूमेरिकल सॉल्व किए हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे इन्फाइनाइट रखा था, जो ओपन लूप गेन था, उसके बाद मैंने टेन रखा, उसके बाद मैंने टेन थाउजेंड रखा। तो जब मैंने इन्फाइनाइट रखा था तब मेरा आउटपुट कितना आ रहा था, वी आउटपुट टेन वोल्ट। आप अपने नोट्स में देखो। उसके बाद जब मैंने इन, इसमें टेन रखा, जब इसका ओपन लूप गेन टेन था तब मेरा आउटपुट आ रहा था सेवन पॉइंट सिक्स नाइन। इसके बाद जब मैंने टेन थाउजेंड रखा तब भी मेरा इनपुट आउटपुट आ रहा है टेन वोल्ट। ये मुझे क्या बताता है, ये जो तीन आ, मैंने आपको कंसेप्ट बताए, तीन जो न्यूमेरिकल के थ्रू मैं समझाना चाह रहा था आपको, वो ये समझाना चाह रहा था कि देखो, अब तो इसका मतलब नहीं हटा देता हूँ, ये देखो इसका मतलब क्या हुआ कि जो वी आउटपुट प्रैक्टिकल op amp का है वो हमेशा V output ideal op amp से कम होगा। क्यों? Magnitude of ideal op amp से कम होगा। देखो आउटपुट ये आइडियल op amp का है जहाँ पे मेरा वी ए ओ एल टेन था, ए ओ एल जो है मेरा टेन था, उसमें सेवन पॉइंट नाइन था, सेवन पॉइंट सिक्स नाइन था। तो वो जब मेरा ए ओ एल इनफाइनाइट था तब मेरा वी आउटपुट टेन वोल्ट था, एक केस ये हो गया। तीसरा केस जो मैं लास्ट में मैंने आपको बताया A O L ten raise to the power four था, तब मेरा वी आउटपुट तब भी टेन था। ये तीसरा केस। तो तीनों केस में अगर हम देखें तो प्रैक्टिकल Op Amp का जो आउटपुट है वो हमेशा कम है आइडियल Op Amp से। ये तो रहा मेरा फर्स्ट ऑब्जर्वेशन जो मैंने लास्ट तीन न्यूमेरिकल में आपको बताया। सेकंड ऑब्जर्वेशन क्या होगा कि अगर किसी भी Op Amp का open loop gain greater than ten raise to the power four होगा तो उसका जो वी आउटपुट होगा वो सेम होगा एज प्रैक्टिकल Op Amp. तो इसका मतलब अगर किसी ओपन लूप, अगर किसी Op Amp का open loop gain ten raise to power four से ज़्यादा है तो वो Op Amp आइडियल होगा। कैसे मैं किस बेसिस पे बोल रहा हूँ मैं कि आइडियल होगा? देखो, जब हमने Op Amp का open loop gain ten raise to power four लिया, दैट मीन्स इस वाले केस में, तब हमारे पास आउटपुट आ रहा था V equal to ten volt ये, और जब हमने इनफाइनाइट लिया था इसकी जगह, तब भी हमारे पास आउट, आउट, आउटपुट आ रहा था टेन वोल्ट ये प्रीवियस न्यूमेरिकल जो मैंने इससे कराया था। इसका मतलब अगर किसी Op Amp में उसका इनपुट जो ओपन लूप गेन है वो ten raise to the power four से ज़्यादा है तो हम उसको ट्रीट करेंगे as a ideal Op Amp. तो अगर आपको न्यूमेरिकल में बहुत सारे न्यूमेरिकल ऐसे मिलेंगे प्रीवियस ईयर में भी जहाँ पर Op Amp का ओपन लूप गेन टेन थाउजेंड या उससे ज़्यादा है तो आप उसको as an ideal Op Amp treat करना, उसमें virtual ground कंसेप्ट लगेगा। समझ आया? तो उसको ये देख के virtual ground कंसेप्ट मत लगाना, ये देख के स्किप मत करना कि इसमें तो virtual ground कंसेप्ट लगेगा ही नहीं, क्यों? उसका गेन टेन थाउजेंड है। बट अगर किसी भी Op Amp का टेन थाउजेंड गेन है, इसका मतलब वो नियर टू इनफाइनाइट ही है, इसका जो आउटपुट होगा वो नियर टू वही आएगा जब इसका ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होगा, जो मैंने प्रूफ करके अभी आपको बताया प्रीवियस दो न्यूमेरिकल्स में। तो ये आज के क्लास में virtual ground कंसेप्ट कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे नॉन इन्वर्टिंग और इन्वर्टिंग Op Amp के बारे में बात करेंगे। और ठीक है, तब तक जितना भी आज की क्लास में मैंने कराया है सारे कंसेप्ट रिवाइज कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। एक एक न्यूमेरिकल मैंने बहुत इंपॉर्टेंट करा है जो हेल्प करेगा आगे न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए। तो एक एक कंसेप्ट को बार बार रिवाइज करो और दिमाग में बैठा लो कि virtual ground कंसेप्ट क्या है और आइडियल Op Amp की क्या क्या प्रॉपर्टीज है और virtual ground कंसेप्ट कहाँ कहाँ पर वैलिड है। तो ठीक है, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, आज की क्लास यहीं ख़त्म करते हैं। तो बाय, टेक केयर।